हेलो दोस्तों, आप अगर NPS का customer है और NPS account में आप online फंड ट्रांसफर करते हैं यानी online पैसा डिपॉजिट करते हैं, कभी भी आप अगर NPS account में किया हुआ online डिपॉजिट का जो ट्रांजैक्शन status है वो जानना चाहते हैं और ट्रांजैक्शन receipt जो है वो download करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं? अगर आप जानना चाहते हैं तो बने रहिए इस video में आखिरी तक, हम इसी टॉपिक के ऊपर बात करने वाला है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रणव और स्वागत है आपको digi work life YouTube channel में। दोस्तों, इसके लिए हम चला जाएंगे जो NPS का mobile ऐप है वो open कर लेंगे और आगे का प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप दिखाएंगे।
दोस्तों अभी आप देख सकते हैं हम अपना mobile के screen पे आ गया है और NPS national pension system ये ऐप को open कर लेंगे। यहाँ पे नेशनल पेंशन सिस्टम ऐप को open करने के बाद आपको login option के ऊपर क्लिक करना होगा। फिर यहाँ पे आपका User Id यानी प्रान नंबर डालना होगा और फिर password डालना होगा जो आई पिन है आपका। तो इसके बाद login में क्लिक करना होगा। तो अभी हम ये चीज़ें कर लेते हैं। जैसे ही आईडी password डाल के हम login button में क्लिक करते हैं, ऐसे एक पेज आपके सामने नज़र आएगा जहाँ पे आपका करंट जो amount है, होल्डिंग amount, वो सब चीज़ें दिखाएगा। आपका पैसा कहाँ कहाँ लगा रखा है, किस फंड में लगा रखा है, वो सब चीज़ें यहाँ पे दिखाई देगा। टायर वन, टायर टू, ये दोनों चीज़ें यहाँ पे दिखाई देगा। तो इनमें आपको एक काम करना होगा, ऊपर थ्री लाइन वाला जो option है उसके ऊपर क्लिक करना होगा। जैसे ही थ्री लाइन वाला option है उसके ऊपर क्लिक करता हूँ, ऐसे एक ऑप्शनों का लिस्ट आपके सामने खुल जाएगा और यहाँ पे Status व्यू इस option के ऊपर क्लिक करना होगा जो लास्ट से दो नंबर में है। जैसे ही Status व्यू में क्लिक करेंगे तो यहाँ पे चार option आपके सामने दिखाई दे रहे हैं। तो इनमें से contribution उस option के ऊपर आप क्लिक करना कर पड़ेगा। तो जैसे कि contribution के ऊपर क्लिक करेंगे, आपने online जितना भी contribution किया है उसका लिस्ट यहाँ पे आ जाएगा और कितना पैसा आप कितना तारीख को ट्रांसफ़र किया था, डिपॉजिट किया था और वो अप्रूव हुआ है कि नहीं, मतलब account में जमा हो गया कि नहीं, ये सब चीज़ें यहाँ पे दिखाई दे रहा है। देखिए आप पहले वाला एक्नॉलेजमेंट नंबर देखिए, ये एक्नॉलेजमेंट नंबर है। हालांकि जब आप पैसा ट्रांसफ़र करते हैं NPS account के लिए तो भी एक्नॉलेजमेंट नंबर एक जनरेट होता है, वही एक्नॉलेजमेंट नंबर है। receipt number आपका यहाँ पे ये एक receipt है तो receipt नंबर भी यहाँ पे दिया गया है। रिक्वे-, रिक्वेस्ट डेट किस तारीख को आपने पैसा ट्रांसफ़र किया था, किस टाइम में ट्रांसफ़र किया था, उसी के बारे में दिखाई दे रहा है। और status, status में अप्रूव हुआ है, मैंने मेरा टायर टू account में हज़ार रुपया ट्रांसफ़र किया था। आपको अगर इस receipt को download करना है तो यहाँ पे जो download वाला option है, बटन है, उसके ऊपर क्लिक करके download कर सकते हैं। अभी देखते हैं हम download होता है कि नहीं। ये एरर व्हाइल डाउनलोडिंग पीडीएफ, अभी कुछ प्रॉब्लम चल रहा है तो इसलिए डाउनलोड नहीं हुआ है। आप उस receipt को यहाँ पे क्लिक करके भी डाउनलोड कर सकते हैं और status को आप इस तरीके से देख सकते हैं।
उम्मीद है दोस्तों ये video आपको पसंद आया होंगे। कैसे आप NPS account में जो ट्रांजैक्शन status है वो चेक कर सकते हैं उसके बारे में पता चल गया होंगे। अगर ये video पसंद आया video को कीजिए लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। फिर मिलेंगे अगले video में एक नया टॉपिक के साथ। तब तक दोस्तों इजाजत दीजिए, नमस्कार।